ब्राइटनेस और ऑपसिटी टेस्टर मशीन को मेंस पे लगाने के बाद पावर ओन करेंगे लगाई यह पावर ओन कीजिए पावर ओन करने के बाद मशीन विल रिक्वाइड आल्मोस्ट फाइव तू सेवन मिनिट्स तु स्टेबलाइज पांस से साथ मिनिट के अंदर आप सब्सक्राइज करेंगे फ्रेंट पैनल पर सेक्शन में बी और ओलिका है त Hautा फिल्टर सेलेक्ट्ट भी के तरफ रंखेंगे तो और यह समद्सटी सबसेर पावर गरेंग संअगरें और भी चब्राइट से लेक्ट मतव्यच विल्ट्स अल्यकित um में जिरो की and then you keep the tile the tile value is 80.5 80.5 आपने set कर लिए with the help of front pot जिसमें fine का port है उसके बाद आपने एक non value हाँ 80.5 set कर लिए उसके बाद आपने white paper लिया white paper लिने के बाद उस paper के आपने multi fold किये और उसको आपने machine में लगा दिया तो that will show you directly the brightness of that paper this is 81.7 percent is the brightness of that paper opacity लिने के लिए क्या करेंगे सब पास जिरा एक भर करी है opacity के लिए फिर आप opacity वाले filter पर ले जाएंगे सबसे पहले initially machine को zero करके opacity का filter select किया आपने और sample को initially आपने machine को zero किया with the help of zero cavity जिस paper की आपको opacity निकालनी है उसी के आपने multi fold किये और 100 पे value set कर लिए with the help of course आपने इसे 100 set किया fine adjustment के लिए आपने fine का पोट यूज किया और इसे 100 set किया 100 set होने के बाद आपने single paper को निकालना है और उसकी opacity आपने देखनी है आपने उस paper को लगाया है and this is the opacity of the paper this is 95.5 95.8 25.5 से लेगे एक के बीच में है अलाग देखे ठीक है thank you